Hello guys, welcome back to my YouTube channel CodeOneByOne. My name is Amit और आज हम अपनी लास्ट वीडियो को ही कंटिन्यू करने वाले हैं, जहां पे हमने पढ़ा था S U P and S U B tag, superscript and subscript tag. अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे strike tag. What is strike tag? जब किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी वर्ड को या किसी भी सेंटेंस को हमें कटा हुआ दिखाना होता है, ऐसा कि जैसे उसके ऊपर से कोई लाइन गई हुई है, अगर हमें ऐसा कुछ दिखाना है तो वो हम strike tag के थ्रू करते हैं। मैंने यहाँ पर lorem ipsum is a simply dummy text, इसको मैंने strike tag के अंदर डाला है। अब मैं ब्राउज़र पे आके देखूँगा तो आप देखेंगे, देखिए देखिए ये पूरा का पूरा कटा हुआ दिख रहा है। ये हमारा strike tag के थ्रू ही होता है। strike tag को शॉर्टकट में हम एस टैग से भी लिख सकते हैं। अगर हमने सिर्फ एस टैग लिखा और मैं अगर ब्राउज़र पे रिफ्रेश करता हूँ, आप देखेंगे सेम इनपुट आएगा आपका जो हमारा strike tag से आ रहा था। तो आप लोग कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा कि strike tag और एस टैग में क्या डिफरेंस है, दोनों चीज़ें सेम ही होती हैं। गाइज मैं हर बार एक ही बात बोलता हूँ कि जो टैग हमने ओपन किया है उसे हम हमें क्लोज़ भी करना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको एस टैग को जो हमने क्लोज़ किया है उसको हटा के दिखाता हूँ कि क्लोज़ ना करने के क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। मैंने यहाँ से एस टैग को हटाया। अब मैं सेव करके ब्राउज़र पे जाऊँगा तो आप देखेंगे मेरा सारा का सारा पेज कटा हुआ दिख रहा है, जहाँ से मैंने strike tag शुरू किया था वहाँ से एंड तक का। तो इसीलिए कहता हूँ गाइस, टैग को क्लोज़ भी करना चाहिए हमें। अब हम अपने नेक्स्ट टैग की तरफ चलते हैं जो कि है एक self closing tag. Self closing tag क्या होते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था अपनी प्रीवियस वीडियो में कि कुछ टैग ऐसे होते हैं जो सेल्फ क्लोजिंग होते हैं, जिनका कोई ओपन टैग नहीं होता, क्लोज टैग नहीं होता, वो सेल्फ क्लोजिंग टैग होते हैं, अपने आप में ही बंद होते हैं। सेल्फ क्लोजिंग टैग के कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे B R tag, H R tag, I M G tag. H R tag की हम इस टैग के बाद बात करेंगे और I am G tag के लिए हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इमेज कैसे कॉल कराई जाती है या वो सेल्फ क्लोजिंग टैग कैसे है उसके बारे में बात करेंगे। सेल्फ क्लोजिंग टैग की पहचान के लिए आप देखेंगे जहां पर हम टैग ओपन करते हैं एंगल ब्रैकेट, और एंगल ब्रैकेट का जो लास्ट ब्रैकेट जहां पर बंद होता है उससे पहले हम स्लैश लगाते हैं। यही पहचान होती है हमारी सेल्फ क्लोजिंग टैग की। सेल्फ क्लोजिंग टैग को हम एम्प्टी टैग भी बोलते हैं। सेल्फ क्लोजिंग टैग के एंड में जो आप स्लैश देख रहे हैं, अगर आप इस स्लैश को नहीं भी लगाते हैं तो भी इसका ब्राउज़र पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, but for a best practice आपको ये लगाना चाहिए। br tag लगा के अगर मैं ब्राउज़र पे जाके इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे जहाँ से कटा हुआ है वहाँ से एक लाइन का ब्रेक आ गया है। यही होता है ब्रेक टैग या br tag. अब मैं थोड़ी सी स्पेसिंग दिखाने के लिए इसको मल्टीपल जगह पर पेस्ट मार देता हूँ और दो दो करके मार देता हूँ ताकि थोड़ा सा गैप हमें ज़्यादा दिखे।
मैंने कॉपी किया, एक, दो, तीन, चार। अब आप ब्राउज़र पर देखेंगे कि मल्टीपल जगह पर स्पेसेस दिख रहे हैं। अब थोड़ा अच्छा सा हमारा टेक्स्ट दिख रहा है। अब हम अपने दूसरे टैग की बात कर लेते हैं। जो दूसरा सेल्फ क्लोजिंग टैग है हमारा, वो है hr tag. क्या होता है hr tag? Horizontal rule. जहाँ पर भी हम hr tag लगाते हैं वहाँ पर, वहाँ से हमारा जो वेब पेज है वो सेपरेशन दिखाने लगता है। एक तरीके की हॉरिजॉन्टल रूल, एक बॉर्डर टाइप की लाइन हमें दिखने लगती है। आप देख सकते हैं मैंने hr tag लिखा और इसको जब मैं सेव करता हूँ और ब्राउज़र पे जब आऊँगा तो आप देखेंगे एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक बॉर्डर टाइप की लाइन आ गई है। यही हमारा hr tag से हम इसको अचीव करते हैं। वेब डेवलपमेंट में हम इसको थोड़ा सा कम यूज़ करते हैं और ये चीज़ हम CSS से अचीव करते हैं। वैसे मैं इसको मल्टीपल जगह पर डाल देता हूँ ताकि हम मल्टीपल सेपरेशन देख सकें। हर br के बाद मैंने डाल दिया है। आप देखेंगे hr tag से हमें अलग-अलग सेपरेशंस दिखने लगे हैं। यही हम अचीव करते हैं hr tag से। अब हम अपने नेक्स्ट टैग की तरफ चलते हैं जो कि है हमारा anchor tag. What is anchor tag? Anchor tag को समझने के लिए सबसे पहले मैं एक न्यू टैब खोलता हूँ। न्यू टैब पर मैं लिखता हूँ गूगल डॉट कॉम और हम एक बूटस्ट्रैप की वेबसाइट पर ही चल लेते हैं। बूटस्ट्रैप डॉट कॉम में गेट बूटस्ट्रैप लिख देता हूँ। बूटस्ट्रैप की वेबसाइट पर जाके जब मैं इसको खोलूँगा आप सबसे ऊपर देखेंगे एक नेविगेशन है। ये जितनी भी नेविगेशन है इसके थ्रू हम एक न्यू पेज पर जा सकते हैं। जब भी हम इस पर क्लिक करेंगे हमें एक नए पेज पर लेके जाएगा ये। ये जो हमने अचीव किया है, एक पेज से दूसरे पेज को इंटरलिंक करना या एक पेज से दूसरी किसी वेबसाइट को इंटरलिंक करना, ये हम anchor tag की हेल्प से कर सकते हैं। इसके लिए अब मैं अपने वापस कोड पे चलता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि anchor tag कैसे काम करता है। सबसे पहले थोड़ा सा ऊपर चलते हैं और ऊपर चल के स्पेस बना के मैं लिखूँगा a tag. A tag के बाद a tag के अंदर मैं लिखूँगा link tag, जी link tag. अब मैं इसको सेव करता हूँ, ब्राउज़र पे चलते हैं, मैं रिफ़्रेश करता हूँ, आप देखेंगे सबसे ऊपर मेरा link tag लिखा हुआ आ गया है। बट थोड़ा सा स्पेस बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक br tag डाल देता हूँ ताकि हमारा लाइन ब्रेक दिखे और हमें थोड़ा सा स्पेस भी दिखे वहाँ पर। अब link tag के अंदर मैं अपने कोड पर वापस आके link tag के अंदर मैं href एक attributes होता है anchor tag का, वो लिखता हूँ is equal to double quotes के अंदर वापस बूटस्ट्रैप वाली साइट पे चलते हैं, उसका यूआरएल कॉपी करके मैं यहाँ पर पेस्ट मार देता हूँ। और अब ब्राउज़र पे अगर हम जाएंगे और देखेंगे तो हमारा link tag जो है वो हाइपर लिंक हमें दिखेगा ब्लू कलर की अंडरलाइन के साथ। इसका मतलब है कि हमारा जो लिंक है, हमारा जो anchor tag है वो लिंक हो गया है।
जो हमने link tag को लिंक किया था, अब अगर हम देखेंगे इस link tag पे क्लिक करके तो हमारी जो बूटस्ट्रैप वाली वेबसाइट थी, जो हमने यूआरएल कॉपी करके एचरेफ के अंदर डाला था, वो हमारा जैसे ही क्लिक करेंगे हम यहाँ पर हमारा ओपन हो जाएगा। यही हमारी, यही हम अचीव करते हैं एचरेफ डाल के anchor tag के अंदर। इसी को हमें हाइपर लिंक करना या लिंक करना कहते हैं। अब इसके अंदर एक और attributes होता है टारगेट attribute. Target attribute में मैं वैल्यू पास कर देता हूँ अंडरस्कोर ब्लैंक। जब भी हम anchor tag के अंदर टारगेट attributes डालते हैं और उसकी वैल्यू अंडरस्कोर ब्लैंक डालते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि हम उस लिंक पर क्लिक करके जो भी इंटरलिंक हमारा पेज है या जिस भी लिंक को हमें खोलना है वो लिंक हमारा नेक्स्ट टैब में या न्यू टैब में ओपन हो जाए। यही हमारा टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक का मोटो होता है यूज़ करने का। अब जैसा कि हमने सेव कर लिया है इस पेज को, अब हम ब्राउज़र पर चल के रिफ़्रेश करेंगे और अब मैं link tag पर जैसे ही क्लिक करूँगा आप देखेंगे ये एक न्यू टैब में खुल गया, जो पेज पहले इसी टैब में ओपन हो रहा था। टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक हम इसी चीज़ को अचीव करने के लिए यूज़ करते हैं। anchor tag बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस HTML के अंदर, तो कीप प्रैक्टिसिंग, इसकी ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। अब इस वीडियो को यहीं रैप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इमेज टैग यूज़ करना सीखेंगे और इमेज टैग को या इमेज, किसी भी इमेज को anchor tag या लिंक कैसे करा जाता है, हाइपर लिंक कैसे किया जाता है, हम ये देखेंगे। धन्यवाद, thanks for watching.